हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम लेसन टेन समबडीज Mother की एक पोयम पढ़ेंगे, यानी कि किसी की माँ के बारे में ये कहानी पोयम है जिसमें एक उसकी लेडी की स्टोरी बताई गई है जो कि बहुत बूढ़ी है और उसके बारे में वो किसी हेल्प, उसको किसी हेल्प की ज़रूरत होती है तो उसकी किस तरह से एक बच्चा मदद करता है। The woman was old and ragged and grey and bent with the chill of the winter's day. यानी कि यहाँ पर पोएट कह रहे हैं कि एक औरत है जो बहुत बूढ़ी थी और, अ, फटे हुए कपड़े जो गंदे हो चुके थे, मैले कपड़े वो पहने हुई थी। और जब सर्दियों के दिन होते हैं, बहुत ज़्यादा कड़कड़ाने वाली ठंड होती है, ठिठुरती हुई सर्दी पड़ती है, तो उस तरह की ठंड में वो अपनी झुकी हुई कमर के साथ, जैसे कि बहुत बूढ़े हो जाते हैं तो कमर झुक जाती है, तो अपनी झुकी हुई कमर के साथ थी, मतलब कि उसकी कमर झुकी हुई थी। सर्दियों के दिन थे, एकदम कपकपाने वाली सर्दियों के दिन थे, और वो जो औरत थी वो बहुत ही बूढ़ी थी, कटे फटे कपड़े पहन के और, और गंदे से कपड़े पहने हुए थे उसने। The street was wet with the recent snow and the woman's feet were aged and slow. इस लाइंस में पोएट बोल रहे हैं कि जो, आ, सड़क थी वो गीली थी, ऐसी गीली थी जैसे मानो जभी जभी बर्फ़ पड़ी हो, और वो जो औरत के पैर थे वो उसके बुढ़ापे की वजह से बहुत ही धीमे धीमे कदम रखकर वो चल रही थी। She stood at the crossing and waited long, alone uncared for amid the throng. यानी कि वो जो लेडी थी, जो बूढ़ी औरत थी, वो एक सड़क के किनारे, सड़क पार करनी थी उनको, और वो सा-, साइड में खड़ी हुई थी क्योंकि वो बहुत लंबे समय से किसी का इंतज़ार कर रही थी, अकेले एकदम खड़े हुए, कि किसी की परवाह ना करते हुए कि कोई, अ, अमिड मतलब बीच में, थ्रॉन्ग मतलब लोगों की भीड़ के बीच में से कोई आएगा और उनको सड़क पार करवाएगा। Of human beings who passed her by nor heeded the glance of her anxious eye. मतलब कि जो लोग उसके आसपास से गुजर रहे थे वो उन, अ, उनकी तरफ बहुत ही, अ, मतलब भावना से देखती थी कि शायद कोई आएगा और मेरे को सड़क पार करवाने के लिए उनकी तरफ देखती थी। Down the street with laughter and shout, glad in the freedom of school let out. मतलब तभी क्या होता है, गली में बहुत सारे बच्चे स्कूल से छूटते हैं। जैसे आप लोगों की जब स्कूल से छुट्टी होती है तो एक साथ बहुत सारे बच्चे बाहर जाते हैं, स्कूल से जब छुट्टी होती है सब बच्चे कितना खुश होते हैं। तो इसी तरह से वहाँ पर उस, वहाँ उस, अ, सड़क पे से बहुत सारे बच्चे हंसते हुए, चिल्लाते हुए खुशी के मारे स्कूल से बाहर जाते हैं। तो came the boys like a flock of sheep hailing the snow piled with white and deep. तो यानी कि बहुत सारे लड़कों का झुंड ऐसे आता है जैसे कि बहुत सारी भेड़ों का झुंड होता है, इस तरह से बहुत सारे लड़के आते हैं। Hailing the snow piled white and deep, यानी कि वो एक दूसरे पर, वो बर्फीले क्षेत्र में ही रहने वाले हैं और एक दूसरे पर बर्फ डाल रहे होते हैं। Past the woman so old and grey hastened the children on their way. तो वो सब आ, उस औरत के पास से, जो वो बूढ़ी औरत थी उनके पास से गुजरे, आ, पास हुए वहाँ से, hastened the children on their away, और जल्दी से ही वो सारे बच्चे उनके पास से दूर चले गए। Nor offered a helping hand to her, so meek, so timid, afraid to stay. यानी कि किसी ने भी उनके तरफ मदद का हाथ नहीं बढ़ाया, किसी ने भी उनकी मदद नहीं की। सो मीक मतलब कितने दयालु और कितनी डरी हुई, कितने डरे हुए थे वो आ, वो जो औरत थी। Lest the carriage wheels or the horses feet. Lest मतलब इन केस, मतलब जैसे कि कोई गाड़ी का पहिया होता है वो एकदम, और या फिर जो घोड़े के पैर होते हैं जो कितनी तेज़ तेज़ भागते हैं, इस तरह से वो सारे बच्चे वहाँ से चले गए। Should crowd her down in the slippery street. तो मतलब क्या आ, जो वो बच्चे थे, लोगों की जो बच्चों की जो भीड़ थी, वो उसको जो फिसलती हुई जो बर्फ़ के से गीली जो सड़कें थी वो उसको सड़क पार करवा सकते थे। At last came one of the merry troop, the gayest laddie of all the group. मतलब आखिरी में क्या हुआ, एक अच्छा सा बच्चों का, लोगों का झुंड आया। ट्रूप मतलब लोगों का group. The gayest laddie of all the, मतलब उन, उस पूरे ग्रुप में जो सबसे छोटा लड़का था, he paused beside her and whispered low. वो उसके आस पास में धीरे से रुका उनके पीछे और उसने धीरे से बोला, I will help you across if you wish to go. यदि आप आ, मेरी मदद लेना चाहो तो मैं आपको सड़क पार करवा दूंगा। Her aged hand on his strong young arm she placed and so without hurt or harm. उसने उन जो बूढ़ी औरत थी उनका हाथ अपने मजबूत हाथों में पकड़ा और उनको बिना किसी नुकसान के आराम से सड़क पार करवा दी। He guided the trembling feet along, proud that his own were firm and strong. उन्होंने उनके जो कपकपाते हुए पैर थे उनके साथ उनको आगे बढ़ने के लिए गाइड किया और वो स्ट्रांगली मजबूती से वो सड़क पार कर पाए और वो अपने आप में बहुत ही गर्व महसूस कर रहा था वो लड़का। Then back again to his friends he went, his young heart happy and well content. और वापस वो अपने दोस्तों के पास फिर आ जाता है और उसका जो मन होता है वो एकदम खुश होता है कि उसने एक अच्छा काम किया। She is somebody's mother boys you know, for all she is aged and poor and slow. वो अपने दोस्तों को बोलता है कि ये भी किसी की माँ है बच्चों, क्या तुम्हें पता है वो अब बूढ़ी हो गई है, कमज़ोर हो गई है, धीरे धीरे चल पाती है। And I hope some fellow will lend a hand to help my mother, you understand. वो कहता है कि देखो मुझे उम्मीद है कि मेरा ही कोई साथी होगा जो मेरी माँ को भी जब मदद की ज़रूरत होगी तो वो उनको एक ऐसा ही हाथ बढ़ाएगा मदद के लिए। If ever she is poor and grey when her own dear boy is far away, जब मेरी माँ बूढ़ी हो जाएगी और इसी तरह से जब मैं उनसे दूर होऊँगा तो कोई भी एक बच्चा होगा जो उनके लिए मदद के लिए हाथ बढ़ाएगा, जैसे आज मैंने इनके लिए बढ़ाया। And somebody's mother bowed low her head in her home that night and the prayer she said. और किसी की माँ के आगे सिर मतलब उसने अपना झुकाया तो उस रात उसकी माँ ने उसको प्रार्थना की उसके लिए और बोला, God be kind to the noble boy, कि भगवान उस बहादुर बच्चे की मदद करो, उसके लिए अच्छा करो। Who is somebody's son and pride and joy, कि वो भी किसी का बेटा है और वो एकदम खुश और प्रसिद्ध रहे, मतलब खूब अच्छे अच्छे काम करे, खूब उसके लिए अच्छा हो, ऐसा वो बूढ़ी औरत उसके लिए प्रार्थना करती है। तो आपने देखा बच्चों, हमें हमेशा बड़ों की, बुज़ुर्गों की मदद करनी चाहिए जिसको ज़रूरत है। I hope आपको ये पोएम समझ आई होगी। Thank you.